नमस्कार साथियों, वेदांत क्लासेज के डिजिटल प्लेटफॉर्म पर आपका हार्दिक स्वागत, अभिनंदन। साथियों, आज हम जो चर्चा करने की तरफ जा रहे हैं उस टॉपिक का नाम क्या है? वर्मी कंपोस्ट खाद, यानी केचुए से निर्मित जो खाद होती है उसके बारे में हम पढ़ेंगे। और बहुत ही मतलब काफ़ी उपयोगी खाद है ये, इस खाद के बारे में पढ़ेंगे। और आने वाला समय मुझे लग रहा है इस खाद की तरफ बढ़ने वाला है, इस खाद का बहुत अच्छा रिजल्ट है, तो इसके बारे में जानते हैं। और कुछ पॉइंट्स है, सबसे पहले तो हम जानेंगे कि वर्मी कल्चर क्या होता है या इसकी डेफिनेशन वगैरह क्या होती है, इसके बारे में चर्चा करेंगे। वर्मी कंपोस्ट बनाने का जो चरणबद्ध तरीका है, किस प्रकार से ये इन जो केंचुओं से जो खाद तैयार की जाती है उसका क्या तरीका होता है, किसके बाद में कितने समय अंतराल में खाद तैयार होती है, कौन सी सामग्री से तैयार होती है, कितना केचुए की क्षमता उसमें रखी जाती है, मतलब अलग-अलग जो कुंड बनाए जाते हैं, अलग-अलग जो बॉक्स बनाए जाते हैं, उसमें कितने केंचुए डालना जरूरी होता है, कितने समय में उनको पानी का छिड़काव करना होता है, इन तमाम बिंदुओं के ऊपर हम देखेंगे आज, है ना। वर्मी कंपोस्ट जो खाद है इसके कौन-कौन से गुण होते हैं, वर्मी कंपोस्ट बनाते समय ध्यान रखने वाली जो सावधानियां हैं, कौन-कौन सी सावधानियां रखनी चाहिए, वर्मी कंपोस्ट का उपयोग कहाँ-कहाँ होता है और जो वर्मी कंपोस्ट है इस खाद का लाभ क्या है, इन बिंदुओं के ऊपर हम आगे चर्चा करेंगे। तो सबसे पहले जानते हैं, ये आपको खाद दिखाई दे रही है, ये हाथ में ले रखा है, ये जो भी है परिभाषा, केंचुए के द्वारा व्यर्थ कार्बनिक पदार्थों जैसे पशुओं का गोबर हो गया, बची हुई साग सब्जियां हो गई, फूल पत्तियां हो गई, कृषि के जो अवशेष है इत्यादि को खाकर जैविक प्रक्रिया के द्वारा विष्ट जो उत्सर्जित करते हैं उससे या उसी को हम क्या कहते हैं, वर्मी कंपोस्ट खाद कहते हैं। यानी केंचुओं के द्वारा जो इन सामग्रियों को, चाहे वो गोबर को खाकर या फिर साग सब्जियों को खाकर जो सड़ी भूसी होती है उनको, जो बची हुई रहती है उनको, या फिर कृषि का जो अपशिष्ट पदार्थ होता है वो खाकर जो खाद तैयार करता है वो कहते हैं विद्यार्थियों वर्मी कंपोस्ट कहते हैं। क्या कहते हैं? वर्मी कंपोस्ट कहते हैं। और साथ ही में हम इसमें वर्मी कल्चर के बारे में भी जानेंगे। तो वर्मी कल्चर क्या है? तो वैज्ञानिक पद्धति से प्रजनन कराकर केंचुओं की संख्या में वृद्धि करके उनका पालन करना ही क्या कहलाता है, वर्मी कल्चर कहलाता है। मतलब केंचुओं का पालन करना ही वर्मी कल्चर है। वर्मी कंपोस्ट खाद बनाने की प्रक्रिया में केंचुओं की सबसे महत्वपूर्ण भूमिका होती है। चलो आप वर्मी कंपोस्ट खाद तो बनाना चाह रहे हो, लेकिन उसके लिए वर्मी कल्चर का करना भी जरूरी है, केंचुआओं को होना भी जरूरी है। तो इसमें भूमि में मुख्यतः तीन प्रकार के केंचुए पाए जाते हैं। कितने टाइप के केंचुए पाए जाते हैं? तीन प्रकार के। ऊपरी सतह पे देखेंगे तो एपिजेइक नामक केंचुए पाए जाते हैं, और सतह के नीचे थोड़े देखते हैं तो एनिसिक नामक वो केंचुए पाए जाते हैं, और गहरी सतह में अगर देखेंगे तो केंचुए कौन से पाए जाते हैं? इंडोजेइक। तो एपिजेइक, एनिसिक और एंडोजेइक नामक ये जो केंचुए के नाम है ये भी आपको पता होना चाहिए। सामान्यतः ऊपरी सतह के जो केंचुए हैं वो कार्बनिक पदार्थों को अधिक खाते हैं, इसलिए उपयोग वर्मी कंपोस्ट खाद बनाने में इनका किया जाता है। वर्मी कंपोस्ट बनाने में केचुए की आइसीनिया फीटिडा, ध्यान रखना, आइसीनिया फीटिडा प्रजाति का ही प्रयोग में लाना चाहिए, क्योंकि ये कम समय में प्रजनन के द्वारा अपनी संख्या में वृद्धि कर लेती है। जैसे आप केंचुए लेके आते हैं, फिर इनका प्रजनन भी होता है, नए केंचुए और तैयार हो जाते हैं। तो इनके लिए बेस्ट जो केंचुआ है का नाम है विद्यार्थी, वो क्या है? आइसीनिया फिटिडा प्रजाति के केंचुए लाना चाहिए तो ठीक रहता है ये, क्योंकि जल्दी इनकी संख्या में वृद्धि हो जाती है। वर्मी कंपोस्ट खाद बनाने का जो तरीका है वो चरणबद्ध तरीका है, कई चरण में हम बात करते हैं। तो सबसे पहला चरण क्या होता है खाद बनाने के लिए? सबसे पहले जो जैविक पदार्थ होते हैं जैसे गोबर, साग सब्जियां, फल फ्रूट, इनके जितने भी कचरा जो पड़ा रहता है वो उसको मिलाकर पानी में सींच कर छायादार स्थान में 20 दिन तक सड़ने के लिए रख दिया जाता है। जब तक इसमें केंचुए को नहीं डाला जाता, जब तक इनको केवल सड़ाया जाता है, वैसे पानी वानी डाल डुला के सड़ने के लिए रख दिया जाता है। उसके बाद में सेकंड चरण क्या होता है कि 10 इंटू चार इंटू दो फीट के एक सीमेंट का टांका की तली में महीन रेत मिट्टी के मिश्रण की दो इंच मोटी परत बिछा देते हैं। मतलब एक एक प्रकार से खड्डा टाइप का होता है या फिर एक टैंक टाइप का होता है, जिसकी लंबाई, चौड़ाई और गहराई कितनी होती है, दस इंटू चार इंटू दो इस साइज का होता है। तो उसमें क्या करते हैं, पहले एक प्रकार से रेत बिछा देते हैं। क्या बिछा देते हैं, महीन रेत बिछा देते हैं या मिट्टी का मिश्रण बिछा देते हैं, लगभग दो इंच की परत बना देते हैं ऐसे नीचे की तरफ। तीसरे चरण में क्या करते हैं, जो ये जो हमने सड़ाया था इसको, जैविक पदार्थ है जैसे गोबर, साग सब्जी, पत्ते वगैरह ये थे, इनको पानी का छिड़काव करके 20 दिन तक हमने सड़ने के लिए रख दिया था, उसको इस मिश्रण को टांके में डाल दिया जाता है। देखो इस प्रकार के टांके होते हैं, मैंने बता दिया, इस प्रकार के टांके बना के रखते हैं, इनमें डाल दिया जाता है ना। तो देखिए उसको क्या करते हैं, तीसरा चरण क्या करते हैं, जो सड़ा मिश्रण था उसको इसमें डाल देते हैं। और चौथा चरण क्या आता है इसका, इस मिश्रण के ऊपर 15 से 20 दिन पुराने गोबर की तीन से चार इंच मोटी परत बिछाकर पानी का छिड़काव करते हैं। जैसे ये जो सड़ा जैविक पदार्थ था उसको उसमें डाल देते हैं। डालने के बाद में क्या करते हैं, गोबर का एक प्रकार से लेप कर देते हैं इसके ऊपर। गोबर का लेप कर कर तीन चार इंची मोटी परत होती है उसका, और फिर उसके ऊपर पानी का छिड़काव करते रहते हैं। फिर उसके बाद में अगला चरण आता है, अब टांके में चार किलो उन्नत प्रजाति के केंचुए डालना तथा टांके को जूट के गीले बोरे से ढक देते हैं। जो टांका बनाया ना, जो टैंक बनाया हमने, टांके, उसमें क्या करते हैं, चार किलो के आसपास हम ये जो केंचुए हैं उसमें ला के डाल देते हैं। और उसके बाद में उसको जो जूट्स की जो बोरे होते हैं, जैसे बोरी वगैरह जो होती है सामान्य जानते हैं आप, उस बोरी का जो होता है उससे ढक देते हैं उसको, जिससे उसके ऊपर नमी बनी हुई रहती है, ठीक है। और छठा चरण क्या आता है, केवल दो तीन दिन में लगभग तीस से चालीस लीटर पानी का छिड़काव करते रहना चाहिए। मतलब इसको जैसे बोरी से ढक दिया इसको पूरे को, तो इसके ऊपर फिर पानी का छिड़काव करता रहना चाहिए, तीस से चालीस लीटर पानी का छिड़काव होना चाहिए। सातवां चरण आता है, टांके भरने के लगभग तीस दिन बाद जब ऊपरी पंद्रह सेंटीमीटर सतह में वर्मी कंपोस्ट केंचुए का विष्ठा बन जाता है तो उसे निकाल कर अलग कर देना चाहिए। मतलब जब ऊपर की तरफ़ जब आपने केंचुए डाले थे वो धीरे धीरे नीचे की तरफ़ जाने लगते हैं और ऊपर की तरफ़ उन्होंने क्या बना दिए, खाद बना दी, तो उसको अलग कर देना चाहिए। आठवां चरण है वर्मी कंपोस्ट निकालने के पश्चात टाँके की गुड़ाई कर ले, जिससे मिश्रण ढीला हो जाता है। जब आपने ऊपर से वो खाद निकाल ली तो उसकी जगह फिर जो बचा है उसमें वापस गुड़ाई कर देनी चाहिए। और गुड़ाई जब करते हो तो उसका ध्यान रखना चाहिए, वो जो केंचुए वगैरह वो कटने नहीं चाहिए, उनको नुकसान नहीं होना चाहिए, ठीक है। और पुनः जूट के बोरों से वापस उसको ढक देना चाहिए। नौवां चरण है प्रत्येक पंद्रह दिन में पंद्रह सेंटीमीटर सतह का वर्मी कंपोस्ट तैयार होता जाएगा, इसे निकालते जाएँ एवं टाके में मिश्रण की गुड़ाई और छिड़काव करते रहे। तो एक काम करना चाहिए, जैसे ही पंद्रह सेंटीमीटर तक विद्यार्थियों ये तैयार हो जाता है खाद, तो निकाल लेना चाहिए उसमें से, उसको अलग कर देना चाहिए। अब फिर अलग करने के बाद में क्या करना चाहिए, कुल चार अंतरालों में वर्मी कंपोस्ट प्राप्त होगा जिसे निकालते जाए, मतलब चार चरण होते हैं उसके। ये देखो ये टैंक बना रखे हैं ऐसे सीमेंट, तो इनमें इस प्रकार से आप ये खाद तैयार कर सकते हैं। बहुत अच्छा तरीका है और आने वाले समय में ये कमाई का भी जरिया हो सकता है। अगला चरण क्या है कि समय समय पर निकाले गए वर्मी कंपोस्ट को दो तीन दिन हल्का सूख कर चार एम एम की छन्नी से छानकर प्लास्टिक के बोरों में भरकर भंडारण कर देना चाहिए। जो आपने वो निकाला वर्मी कंपोस्ट खाद जो तैयार हुई थी उसको निकाल कर छान कर और उसकी देखो जो छन्नी है वो चार एम एम की होनी चाहिए, उससे छान कर भरना चाहिए। और समय समय पर लगभग 25 प्रतिशत तक नमी बनाए रखना चाहिए, उसको सूखने नहीं देना चाहिए। जो प्लास्टिक के जो कट्टे में आपने वो खाद भर के रखा उसमें भी नमी रहनी चाहिए। नमी रखने हेतु आवश्यकता अनुसार जल का छिड़काव उसके ऊपर करते रहना चाहिए, ये काम करना चाहिए। अब वर्मी कंपोस्ट जो खाद है उसके गुण हैं, वो कौन कौन से गुण होते हैं इसके, तो ये दानेदार और गहरे भूरे रंग का ह्यूमन पदार्थ है जो कि खरपतवारों के बीचों हानिकारक जीवाणुओं और दुर्गंध मुक्त होता है। इसमें नाइट्रोजन 1.75 से लेकर 2.5 परसेंट, फास्फोरस 1.5, 55.2.25 प्रतिशत, पोटास 1.25 से लेकर 2 प्रतिशत तक तथा कार्बन नाइट्रोजन का अनुपात रहता है बारह अनुपात जीरो वन होता है। इसमें लाभदायक सूक्ष्म जीवी पाए जाते हैं और नाइट्रोजन स्थिरीकरण में भी इसका काफ़ी अहम योगदान होता है। इसमें कई पादप वृद्धि नियामक हार्मोन्स एंजाइम्स पाए जाते हैं, जैसे जिब्रेलिन पाया जाता है, ऑक्सिन पाया जाता है। इसका पीएच मान सात से 7.5 होता है, जिसकी वजह से भूमि का पीएच संतुलित रहता है। भूमि का पीएच संतुलित करने में भी विद्यार्थियों इस जो वर्मो कंपोस्ट वर्मी कंपोस्ट खाद है इसका काफ़ी योगदान है।
वर्मी कंपोस्ट बनाते समय ध्यान रखने वाली सावधानियाँ, किस किस बातों का ध्यान हमें रखना चाहिए? केंचुए संवर्धन के स्थान पर लाल चींटी, बिच्छू, छिपकली, तिलचट्टा, मेंढक और पक्षियों से बचाव करना चाहिए, क्योंकि ये केचुए को खा जाते हैं। केचुए कौन कौन खाते हैं? मेंढक खा जाते हैं, लाल चींटी खा जाती है, बिच्छू खा जाता है, छिपकली खा जाती है, तो इनसे भी इनको बचाना होता है, केचुओं को ध्यान रखना। वर्मी कंपोस्ट बनाते समय ताजे गोबर का उपयोग नहीं करना चाहिए, क्योंकि उसमें उपस्थित जो मीथेन गैस होती है वो केंचुओं के लिए हानिकारक होती है। तो जब भी वर्मी कंपोस्ट खाद तैयार की जाती है गोबर से, तो पहले उसको सड़ने दो दस पंद्रह दिन तक। तुरंत ये नहीं कहा आज ही भैंस ने या गाय ने गोबर किया और आज ही उसमें डाल दो आप, तो फिर वो हानिकारक होता है। इसी प्रकार वर्मी कंपोस्ट बनाने के लिए गोबर व अन्य कार्बनिक पदार्थ 20 से 25 दिन तक पुराना और सड़ा गला होना चाहिए। यानी कि गोबर कितना दिन पुराना होना चाहिए? 20 से 25 दिन पुराना होना चाहिए और सड़ा गला होना चाहिए। खाद की पलटाई या एकत्र करते समय खुरपी या फावड़े का प्रयोग नहीं करना चाहिए। मैंने कहा ना पंद्रह पंद्रह सेंटीमीटर खाद को हटा लेना चाहिए, तो जब और वापस उसकी गुडाई कर देनी चाहिए, तो उस समय खुरपी और फावड़े का प्रयोग नहीं करना चाहिए, इससे केंचुए कटकर मरने की संभावना रहती है। और पैकिंग के समय वर्मी कंपोस्ट में नमी की होना जरूरी है विद्यार्थियों, 20 से 25 प्रतिशत तक नमी होना जरूरी है। समय समय पर उन बोरों के ऊपर पानी का छिड़काव करना चाहिए, जिससे लगभग 25 प्रतिशत तक उसमें नमी बनी रहे। वर्मी कंपोस्ट के जो उपयोग है, वर्मी कंपोस्ट के उपयोग कौन-कौन से होते हैं? तो वर्मी कंपोस्ट को अनाज वाली फसलों में 10-12 क्विंटल प्रति एकड़ बुवाई से पहले खेत में डालना चाहिए। वर्मी कंपोस्ट का उपयोग देखो कब करना चाहिए। अनाज की अगर आप फसल लेना चाहते हैं तो 10-12 क्विंटल डालना चाहिए प्रति एकड़ भूमि में, और वो भी बुआई से पहले। और बगीचे के पेड़ों में आवश्यकता अनुसार एक से लेकर 10 किलोग्राम तक प्रति पेड़ या प्रति गमलों में सौ से 200 ग्राम प्रति गमला आप उपयोग कर सकते हैं। गमले में अगर डालना चाह रहे हैं तो 100 से 200 ग्राम के बीच में डाल सकते हैं, और अगर पेड़ में डालना चाह रहे हैं तो एक से लेकर 10 किलो तक खाद आप डाल सकते हैं। तो इससे भी उस पेड़ में, उस गमले में उसका जो भी आपने पौधा लगा रखा है उसमें काफ़ी अच्छी वृद्धि होती है विद्यार्थी। अब आता है कि वर्मी कंपोस्ट के लाभ क्या-क्या होते हैं। साधारण गोबर की खाद की अपेक्षा रोगाणुओं की संख्या कम होती है, जिससे दीमक वगैरह नहीं लगती। एक तो सामान्य आप खाद डालते हैं, जैसे पशु ने गोबर वगैरह किया उसको एक जगह एकत्रित करके और आप खेतों में डाल देते हैं, तो उससे कई बार जो फसल होती है उसको दीमक वगैरह लग जाती है। लेकिन अगर वर्मी कंपोस्ट खाद का आप यूज लेते हैं तो इस प्रकार की उनको दीमक वगैरह लगने की कोई संभावना नहीं होती है। इसमें कार्बनिक पदार्थ जैसे नाइट्रोजन, फास्फोरस, पोटास की मात्रा भी अधिक होती है। भूमि की भौतिक और रासायनिक और जैविक संरचना में गुणात्मक सुधार होता है। अगर वर्मी कंपोस्ट खाद का यूज लेते हैं तो चाहे भूमि की भौतिक संरचना की बात हो, रासायनिक संरचना की बात हो या जैविक संरचना की बात हो, तो बहुत शानदार सुधार होता है और मृदा में लाभदायक सूक्ष्म जीवों में वृद्धि हो जाती है।
वर्मी कंपोस्ट का असर लंबे समय तक बना रहता है। जैसे हम माना कि ये जो रासायनिक खादों का यूज़ लेते हैं, ये तो तुरंत उनका मतलब हमें रिज़ल्ट तो मिल जाता है, लेकिन लंबे समय तक नहीं रहता। और इसका एक बार यूज़ कर लेते हैं तो कई सालों तक इसका रिज़ल्ट हमें मिलता रहता है। किसान खेतों में फ़सल अवशेषों को जला देते हैं, जिससे वातावरण में प्रदूषण फैलता है, जबकि इस कार्बनिक पदार्थ का उपयोग वर्मी कंपोस्ट बनाने में किया जा सकता है। जैसे खेत के जो अवशेष निकलते हैं उनको वो जला देता है, तो उससे तो बल्कि क्लाइमेट जो एनवायरनमेंट है विद्यार्थियों, इसको काफ़ी नुकसान पहुँच सकता है। जैसे आपने देखा होगा जो भी खेती करते हैं उनकी जो भी आ, मतलब उनकी फ़सल काटने के बाद में जो भी बचता है तो उसको क्या करते हैं, वो जलाते हैं खेत में। तो उससे क्या होता है, मर्दा को भी नुकसान पहुँचता है और पर्यावरण को भी नुकसान पहुँचता है। बल्कि उसका प्रयोग हम किसमें ले सकते हैं, वर्मी कंपोस्ट बनाने में ले सकते हैं, इस प्रकार का खाद तैयार करने में ले सकते हैं। तो अगर वो जानकारी होगी अगर किसान को तो वो यूज़ लेगा ना, अगर जानकारी नहीं तो किस प्रकार यूज़ लेगा। तो जब भी आप पशुपालक बन जाए, पशु चाहे डेयरी खोले आप या पशु परिचर की आपकी नौकरी लग जाए, के बाद में सभी किसानों को अवेयर करने का काम भी आप करना, या जो भी आपके आसपास घर परिवार के लोग हैं उनको भी आप प्रकार से अवेयर कर सकते हैं। ये वीडियो आपको कैसा लगा, अगर अच्छा लगा है, आपकी जानकारी इससे बढ़ रही है तो कमेंट करके ज़रूर बताना और अधिक से अधिक साथियों के साथ शेयर करना। तब तक के लिए धन्यवाद।